मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार रीट और CET exam के लिए, एलडीसी वनपाल एग्जाम्स के लिए जुड़ा हुआ हूं और आप सभी लोगों के साथ में maths की क्लासेस को अपन लेकर के आ रहे थे। maths के अंतर्गत अपन ने अर्थमेटिक यानी कि अंक गणित का परसेंटेज टॉपिक जो है अपना चल रहा था। परसेंटेज टॉपिक के अंदर आज जो है हम इस वीडियो के अंदर और कुछ नए नए टाइप के क्वेश्चंस लेकर के आए हैं, जिससे कि आपको और इस परसेंटेज टॉपिक के बारे में समझ विकसित होगी और आपको ये समझ में आएगा कि आखिर में इस परसेंटेज के अंदर क्या करना होता है। ये आज के जो क्वेश्चन है इसके अंदर सभी टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपके विभिन्न प्रकार के एग्जाम में आए हुए हैं या फिर आ सकते हैं, वो क्वेश्चंस भी इंक्लूड किए गए हैं। चलिए दोस्तों, फिर करते हैं आज की क्लास की शुरुआत। और पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए स्क्रीन के ऊपर है और पहला क्वेश्चन क्या है देखिए दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन है कि किसी कॉलेज के अंदर, मैं थोड़ा सा इसको बड़ा करना चाहूँगा, ये लीजिए अब आपके सामने आ चुका होगा। क्वेश्चन क्या पूछा है देखिए, किसी कॉलेज में लड़कों तथा लड़कियों की संख्याओं का अनुपात कितना है, तीन अनुपात दो, यानी पाँच में से तीन लड़के हैं तो दो लड़कियां होगी, ठीक है, ऐसा ये कहना चाहता है अनुपात। अब यदि बीस प्रतिशत लड़के और पच्चीस प्रतिशत लड़कियां बालिंग है, बालिंग है यानी आप ये कह सकते हो कि वयस्क है, तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी बालिंग नहीं है, यानी कि आप ये कह सकते हो कि अवयस्क है। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो पहले आपको ये पता लगाना होगा कि ये प्रति जो आपको अनुपात दे रखा है और ये प्रतिशत दे रखा है, इनका क्या संबंध है, क्या पूछ रहा है। तो आप इसको करेंगे सॉल्व। इस टाइप का क्वेश्चन मैंने कल आपको बताया था। तो चलिए आपके लिए समय होता है शुरू करेंगे आप इसको। एक मिनट का समय दिया जाएगा। ssc ने पूछा हुआ है तो थोड़ा सा सोच समझ कर इसका आंसर दीजिएगा। और बहुत इजी क्वेश्चन है, मैं करवाऊंगा तो आप कहोगे कि सर इतना इजी क्वेश्चन था ये, बहुत इजी क्वेश्चन है, देखिएगा अभी। और इसमें सीखने का प्रयास करिएगा कि अच्छा ऐसे भी किया जा सकता है परसेंटेज के क्वेश्चंस को। करिए, स्टार्ट करिए और आप जो है जल्दी से जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करने की प्रैक्टिस जरूर करें, क्योंकि एग्जाम के अंदर क्वेश्चन ही आने वाले हैं, ठीक है ना। करिए इस क्वेश्चन को, और मैं बहुत जल्द आप लोगों के लिए और भी कुछ लेकर के आ रहा हूँ, ठीक है ना। हाँ, जिस प्रकार से अपन maths के अंदर क्वेश्चंस के साथ में प्रैक्टिस करते हैं, वैसे ही जीके का भी एक तूफान लेकर के आएंगे। और सभी सब्जेक्ट के अंदर मेरा टारगेट है कि आपको जितना कोर्स फ्री में दे सकूं और जितना जल्दी एग्जाम से पहले क्वालिटी कंटेंट यूट्यूब पर अगर पहला प्रोवाइड करवाया जाएगा पूरा कोर्स, तो वो केवल RAJASTHAN ACADEMY होगी। चलिए भाई, आपका समय हुआ समाप्त।
करते हैं क्वेश्चन, देखिए क्या कह रहा है। सबसे पहले तीन अनुपात दो की बात की गई है, तो लड़के और लड़कियों का अनुपात दे रखा है। अब आप डायरेक्ट तीन अनुपात दो को यूज करेंगे तो थोड़ा सा ये क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड बन जाता है। अगर आप तीन अनुपात दो को डायरेक्ट भी यूज करते हैं तो गलत नहीं आएगा, आंसर सही आता है, लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड बन जाएगा। समझ में आई बात? तो अपने को क्या करना है, सबसे पहले इसमें जो है इस तीन अनुपात दो को संख्या में बदलना है, यानी कि आप ऐसा करिए इसका सौ से गुणा कर दीजिए, ताकि ये क्या बन जाए तीन सौ और दो सौ, तो प्रतिशत में जो सौ आता है उससे ये कट जाएगा। इसलिए तो मैंने क्या करा, दोनों का ही सौ से गुणा कर दिया। जैसे ही दो का दोनों का सौ से गुणा हुआ तो ये बन गया तीन सौ और ये बन गया दो सौ। भाई अनुपात को तो चेंज दो सौ तीन सौ मेरी इच्छा होती है अभी, अगर मुझे दिख रहा होता कि क्वेश्चन में हज़ार वाला काम आएगा तो मैं तीन हज़ार दो हज़ार भी कर सकता था। आखिरकार अनुपात तो तीन अनुपात दो ही रह रहा है, तो अपने तो अनुपात मेंटेन करना होता है। तो ये आ गया तीन सौ और दो सौ। अब देखो बीस परसेंट ये कौन है, ये है अपने तीन सौ बॉयज़ है और दो सौ गर्ल्स है। बॉयज़ में इसने क्या बोला है कि बीस परसेंट लड़के जो है, बीस परसेंट जो बॉयज़ है वो बालिंग है। बालिंग के लिए मैं लगा रहा हूँ बी। तो ऑब्वियस सी बात है कि अस्सी परसेंट जो होंगे वो कैसे होंगे, नाबालिग होंगे, ठीक है, एन बी। और ऐसे ही गर्ल्स के अंदर बोला है, गर्ल्स के अंदर बोला है कि पच्चीस परसेंट जो है वो गर्ल्स बालिंग है, तो ऑब्वियस सी बात है पिचहत्तर परसेंट गर्ल्स नाबालिग होगी, है ना। समझ में आई बात? भाई तीन अनुपात दो था, उसको मैंने तीन सौ और दो सौ संख्या के अंदर लिख दिया। फिर मुझे अब पता है कि बॉयज़ के अंदर इसने कहा है बीस परसेंट बालिग है तो अस्सी परसेंट नाबालिग, ठीक है। इसमें कोई तीसरे वैसे ऐसे केस नहीं बनाने होते, दो ही केस पॉसिबल होते हैं। ऐसे ही गर्ल्स है तो उनके लिए भी बालिंग और नाबालिग, ठीक है। अब क्या हो गया, अपने पास में पता चल गया कि तीन सौ का बीस परसेंट जो भी होगा वो अपने काम का नहीं है, क्योंकि इसने बोला है कि कितने प्रतिशत विद्यार्थी बालिंग नहीं है। तो बालिंग नहीं है तो अस्सी परसेंट तो लड़के बालिंग नहीं है और पिचहत्तर परसेंट लड़कियां बालिंग नहीं है, ये संख्या निकालनी है। तो तीन सौ का अस्सी परसेंट कितना हो जाएगा, तो तीन सौ इंटू चार बट्टे पाँच भी तो लिख सकता हूँ अस्सी परसेंट को, और पाँच से काटूंगा तो दो सौ चालीस आ जाएगा, यानी दो सौ चालीस लड़के नाबालिग है और लड़कियां कितनी हो जाएगी, तो तीन बटे चार, यानी कि आपका कितना हो जाएगा बताइए जल्दी से, अरे बताइए इसमें कितना आएगा, तो दो डेढ़ सौ आ जाएगा भाई, सीधी सी बात है, कितना आएगा डेढ़ सौ, यानी पचास लड़कियां जो है वो बालिंग है, डेढ़ सौ लड़कियां नाबालिग है। तीन सौ में से दो सौ चालीस बच्चे बाल नाबालिग है और साठ बच्चे बालिग हैं। अब अपने को पूछा है नाबालिग विद्यार्थियों का या बालिग नहीं है उनका प्रतिशत, तो नाबालिग कौन कौन से, दो सौ चालीस लड़के और एक सौ पचास लड़कियां, यानी टोटल तीन सौ नब्बे नाबालिग है विद्यार्थी। कितने में से, तो पाँच सौ में से, क्योंकि दो तीन सौ बॉयज़ है और दो सौ गर्ल्स है, तो पाँच सौ में से नाबालिग कितने हैं पता चल गया तीन सौ नब्बे। इसको प्रतिशत में बदलना है तो सौ से गुणा। अब करेंगे सॉल्व, ये कितनी बार कटेगा, पाँच बार, पाँच से ये कितनी बार कटेगा, तो पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच अट्ठे चालीस, यानी कि सेवेंटी एट प्रतिशत आंसर हो जाएगा। समझ में आई बात, क्लियर है? देखिए क्या बोला था, लड़के और लड़कियों का अनुपात दे रखा था तीन अनुपात दो, ठीक है। आप यहाँ पर <coughs> तीन अनुपात दो को भी डायरेक्ट यूज कर सकते थे कि तीन बॉयज़ का एटी परसेंट नाबालिग है, तीन बॉयज़ का दो बीस परसेंट बालिग है, पर वो फिर कॉम्प्लिकेटेड आता भाई। तीन का अस्सी परसेंट निकालो कितना आता, तीन इंटू चार बटे पाँच कितना हो जाता, तीन चौक बारह बटे पाँच, तो बारह बटे पाँच, और इधर कितना आ जाता दो इंटू तीन बटे चार यानी कि छः बटे चार, तो बारह बटे पाँच प्लस तीन बटे चार बटे एक, और ऐसे चेंज करना पड़ता। उससे बढ़िया है अपने सीधा सीधा आंसर आ गया। अगर चलो मैं वो मेथड भी बता ही देता हूँ जो मैं अभी बोल रहा हूँ। देखिए ये तो आपने क्या करा, अनुपात को जल्दी से तीन सौ और दो सौ में कन्वर्ट कर दिया। अगर आप सोच रहे हो कि जो अनुपात दे रखा है तीन अनुपात दो इसको ही यूज करना हो तो, तो आप ये मानोगे कि तीन तो है बॉयज़ और दो है गर्ल्स, ठीक है, ये मान लो। फिर अब क्या करोगे आप, बॉयज़ तीन का अस्सी परसेंट निकालोगे तो तीन का अस्सी परसेंट कितना आएगा, तो बारह बटे पाँच आ जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि बारह बटे पाँच अगर ये आ रहा है तो बीस परसेंट कितना हो जाएगा, तो तीन बटे पाँच हो जाएगा। गर्ल्स के अंदर भी यही सेम केस आ जाएगा। गर्ल्स के अंदर क्या होगा, बालिंग में तो आपके हो जाएगा एक बटे दो, क्योंकि दो बटे चार आएगा, और इधर आ जाएगा कितना आपके तीन बटे दो हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करोगे, ये जो बारह बटे पाँच है और ये जो तीन बटे दो है इसको आप ऐड कर दोगे तो बारह बटे पाँच प्लस तीन बट्टे दो डिवाइड बाय फाइव, क्योंकि टोटल कितने हैं पाँच इंटू में सौ, ये पाँच से पहले ही काट दीजिए बीस बार। अब इसको जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा देखो पाँच दूनी दस, और ये दो से तो ये आ जाएगा चौबीस, और ये दो से पाँच तो ये आ जाएगा पंद्रह इंटू में बीस, ये दस से कटेगा दो बार, और दो इंटू उनचालीस होता है सेवेंटी एट प्रतिशत। तो आप चाहो तो डायरेक्ट क्वेश्चन में जो अनुपात दे रखा है उसको यूज कर लो। अगर आपको लग रहा है कि अनुपात जो क्वेश्चन में दे रखा है उससे मेरे कैलकुलेशन थोड़ी सी हार्ड हो सकती है, तो मैं क्या करूंगा, सीधा सीधा तीन सौ और दो सौ ऐसी संख्याओं में कन्वर्ट कर दूंगा तो जल्दी होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने सामने क्या दोस्तों कि एक कृष्ण मूर्ति जी है जो क्या करते हैं, प्रत्येक महीने पंद्रह हजार रुपये कमाते हैं। कितना? पंद्रह हजार रुपये कमाते हैं। उस पंद्रह हजार में से वो अस्सी प्रतिशत व्यय करते हैं। कितना? अस्सी प्रतिशत। इसका मतलब बीस परसेंट वो बचा रहे हैं। ठीक है, वेतन में संशोधन के कारण उनकी आय बीस प्रतिशत बढ़ जाती है, तो पंद्रह हजार का बीस परसेंट बढ़ गया। ठीक है, तो किन और वस्तुओं का जो है मूल्य बढ़ जाने के कारण क्या होता है, बीस परसेंट अधिक व्यय भी करना पड़ता है। जहां पहले ये अस्सी परसेंट व्यय कर रहे थे, उस जगह अब ये टोटल आय का बीस परसेंट अधिक व्यय भी करेंगे। तो बताइए पहले जितनी बचत कर रहे थे उसके कंपैरिजन में अब जो नई बचत होगी वो कितनी हो जाएगी। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, आप जल्दी से इसको करिए सॉल्व। आपका टाइमिंग होता है स्टार्ट। करिए इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी सॉल्व। सिंपल सा क्वेश्चन है, जैसे अपन ने पिछले इस टाइप के क्वेश्चन को करा है वैसे समझ लीजिए भाई। पंद्रह हज़ार टोटल कमाई है इनकी, उसका अस्सी परसेंट ये व्यय कर रहे हैं तो बीस परसेंट खर्च करेंगे। फिर बाद में दूसरा केस बना दोगे जिसमें आप इनकी सैलरी बढ़ा दो बीस परसेंट, तो पंद्रह हज़ार का बीस परसेंट बढ़ा दो वो, और उसका फिर आप क्या करोगे तो भाई उसमें व्यय जो देखो मूल्य बढ़ जाने के कारण व्यय कितना बढ़ गया बीस परसेंट। तो पहले व्यय कितना हो रहा था अस्सी परसेंट, तो पंद्रह सौ का पंद्रह हज़ार का अस्सी परसेंट कितना होता है, जो भी आएगा उसका बीस परसेंट बढ़ा दो, तो ऑब्वियस सी बात है नई बचत आपके सामने आ जाएगी। अगर नहीं समझ आ रहा है तो मैं अभी करवा रहा हूँ, ठीक है। ये लो, एक वैसे भी एक मिनट का समय होने वाला है, करो इसको, अगर हो जाता है तो बढ़िया, नहीं हो तो मैं बता ही दूंगा। करिए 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 जल्दी से। चलिए, तो ये समय समाप्त। बात देखिए क्या होगी। पहला केस, पहला केस क्या है, जब पंद्रह हजार सैलरी है, ठीक है, अस्सी परसेंट तब क्या हो रही है, व्यय हो रही है। बचत कितनी है, बीस परसेंट। ठीक है, अब पंद्रह हज़ार का अस्सी परसेंट जो होगा वो कितना होता है, तो वो होता है बारह हज़ार रुपये। और बीस परसेंट कितना होता है, तो तीन हज़ार रुपये। क्लियर है। अब वेतन में संशोधन के कारण ये दूसरा केस बन जाएगा। वेतन में संशोधन हो गया, पंद्रह हज़ार का बीस परसेंट बढ़ गया, तो पंद्रह हज़ार का बीस परसेंट कितना होता है, तीन हज़ार होता है। ये अपन ने निकाला है यहाँ पर, इसका मतलब इसमें तीन हज़ार बढ़ गए। तो अब इनकी सैलरी कितनी हो गई है, अट्ठारह हज़ार रुपये। ठीक है, अब पहले वो व्यय कितना कर रहे थे, बारह हज़ार रुपये, तो बचत कितनी कर रहे थे, तीन हज़ार रुपये। अब इस अठारह हज़ार में से व्यय और बचत, ठीक है, अब अठारह हज़ार में से वो व्यय कितना करेंगे, तो पहले से बीस परसेंट अधिक, पहले व्यय कितना कर रहे थे, बारह हज़ार, इस बारह हज़ार का बीस प्रतिशत और निकालना पड़ेगा। समझ में आई बात? या फिर आप डायरेक्ट एक सौ बीस निकाल लो भाई, बीस परसेंट अधिक यानी सीधा एक सौ बीस परसेंट निकाल लो, उतना वो खर्च कर रहे हैं। एक सेकेंड, एक सेकेंड, नीचे सौ आएगा। तो अब इधर काटा पाटी मिचा दो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, कितना आ जाएगा, बारह बारह एक सौ चौवालीस, तो ये हो जाएगा चौदह हजार चार सौ रुपये। तो जहाँ पर पहले ये बारह हजार रुपये व्यय कर रहे थे, उस जगह अब ये कितना व्यय करेंगे, चौदह हजार चार सौ रुपये व्यय करेंगे। तो अठारह हजार में से अगर चौदह हजार चार सौ रुपये खर्च हो गए तो बचे कितने, तीन हजार छः सौ रुपये। क्या इतनी ही बचत आएगी? बिल्कुल। तो यही अपना राइट आंसर है। तो पहले बचत कितनी हो रही थी, तीन हजार रुपये, अब कितने बचेंगे, छत्तीस सौ रुपये। बचत में कितनी बढ़ोतरी हुई, अगर ये क्वेश्चन होता तो क्या करते, तो छत्तीस सौ में से पहले जितनी थी तीन हजार उसको घटा देते, तो छः सौ रुपये अब जो है बढ़ने लग गए हैं इनके पर मंथ। समझ में आ गई बात? बचत कितनी हो रही है, हर महीने छः सौ रुपये की एक्स्ट्रा बचत होने लग गई पहले के कंपैरिजन में। ठीक है, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है ये भी, और ये प्रतिशत से ज़्यादा प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन कह सकते हो आप, ठीक है। तो इसलिए इसको तो कर ही लेना, प्रोबेबिलिटी भी पढ़ाया ही है। देखो ये क्या कह रहा है, राम पिचहत्तर प्रतिशत सत्य बोलता है, तो ऑब्वियस सी बात है पच्चीस परसेंट झूठ बोलेगा। यानी राम अगर चार बात कहता हो तो तीन बात तो वो बोलता है सच, एक बात झूठी होती है। सुरेश अस्सी प्रतिशत सत्य बोलता है, यानी कि अगर कोई पांच बात कहता है सुरेश तो उसमें से चार सही कहता है, एक गलत कहता है। तो बताओ कितने प्रतिशत स्थितियों में दोनों के दोनों एक दूसरे का खंडन करते हैं। खंडन करने का मतलब है एक दूसरे का विरोध करेंगे। इसका मतलब सीधा सा है कि एक जना सच बोलेगा तो ऑब्वियसली बात है दूसरे को झूठ बोलना पड़ेगा। तो करिए इस क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व, आपके लिए समय होता है स्टार्ट। करिए करिए इसको जल्दी से जल्दी, सिंपल सा क्वेश्चन है। और इस टाइप का क्वेश्चन मैंने प्रोबेबिलिटी जब पढ़ाया है रीट वालों तब आपको बताया है, वहाँ जा कर के देख सकते हो कि कैसे किया जाता है। आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी करिए करिए। मेरा दिल तो था साधारण, तुमने दशमलव भिन्न बना दिया। मैं तो था तुम्हारा आशिक, तुमने तो जिन्न बना दिया, तुमने तो जिन्न बना दिया। ये कब कहा जाता है? जब एक लड़के के पास में उसकी गर्लफ्रेंड बार बार गिफ्ट मांगती है तो वो कहता है कि मैं तो था, मेरा दिल तो था साधारण, तुमने तो दशमलव भिन्न बना दिया, मैं तो था तुम्हारा आशिक और तुमने तो मुझे जिन्न बना दिया। करिए इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी। और ये हुआ समय समाप्त। देखिए इस क्वेश्चन में क्या होगा। ये है अपने राम जो कि क्या कर रहा है, पिचहत्तर परसेंट सत्य बोल रहा है। कितना? ट्वेंटी फाइव परसेंट ट्रू टी सत्य बोल रहा है। फॉल्स यानी झूठ कितना बोलेगा तो पच्चीस परसेंट। और ऐसे ही सुरेश है, वो भी क्या कर रहा है कि आपके अस्सी प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत ट्रू है तो फॉल्स कितना होगा, बीस प्रतिशत। समझ में आ गई बात। अब देखिए हम जो है प्रतिशत में इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे थोड़ा सा मतलब समझ से बाहर हो सकता है, कैलकुलेटिव हमें समझ में नहीं आए कैलकुलेशन अगर, तो हम एक आइडिया कर सकते हैं कि इसको भाई पिचहत्तर परसेंट को मैंने बताया ना तीन बटे चार लिख सकते हैं, इसको सबको भिन्न में लिख दो। इसको लिख दिया एक बटे चार, इसको लिख दिया चार बटे पाँच, इसको लिख दिया एक बटे पाँच। क्लियर है। अब देखो भाई, जब राम सत्य बोलेगा तो ऑब्वियसली बात है सुरेश को झूठ बोलना पड़ेगा, यानी राम ट्रू तो सुरेश फॉल्स, और भाई राम सत्य बोले और सुरेश झूठ बोले, या फिर राम झूठ बोले और सुरेश सत्य बोले, यही केस हो सकते हैं, तभी ये खंडन करेंगे। आपको पता है maths के अंदर जब और वर्ड आता है तो गुणा करते हैं और जब या वर्ड आता है तो प्लस करते हैं। मैंने वही किया ना, राम और सुरेश, राम सत्य बोलेगा तो सुरेश झूठ बोलेगा, या राम झूठ बोलेगा तो सुरेश सत्य बोलेगा। ठीक है, अब देखो राम के सत्य बोलने की बात प्रोबेबिलिटी कितनी है, तीन बट्टे चार, तो लिख दो, और सुरेश के झूठ बोलने की एक बट्टे पाँच, प्लस राम के झूठ बोलने की एक बट्टे चार गुणा इसके सच बोलने की चार बट्टे पाँच। अब इधर काटा पीटी मच रही है तो मचा दो, नहीं मच रही है तो डायरेक्ट जोड़ दो। तो तीन बट्टे बीस प्लस एक बट्टे पाँच, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा पाँच, और ये हो जाएगा देखो पाँच बारह, एक सेकेंड, एक बट्टे पाँच, अब ये बीस आ जाएगा, अरे ये देखो यहाँ पर, यहाँ आ जाएगा क्या बीस, बीस से बीस कटा और ये इधर तीन और ये पाँच से चार, तो ये आ गया सात बटे बीस। ठीक है, यानी बीस में से सात बातों पर इनके एक दूसरे का खंडन हो रहा होगा। ठीक है, अब देखिए इसको प्रतिशत में बदलना है तो क्या करेंगे, सौ से गुणा करेंगे, तो सात बटे बीस गुणा सौ, बीस से ये कटेगा पाँच बार, तो ये कितना आ जाएगा, पैंतीस प्रतिशत आ जाएगा। क्लियर है, यानी ऑप्शन नंबर अपने हो जाएगा ए एकदम सही। क्लियर हुआ? तो ये अगर बीस बातें बोलेंगे तो सात बातों पर खंडन होगा, यानी कि अपन ये कह सकते हैं पैंतीस प्रतिशत ऐसे केस है जिसमें ये एक दूसरे का खंडन कर रहे होंगे। समझ में आई बात? क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? चलो बेटा बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये है चीनी के भाव में, तो इसको है ना, इसको मैं बाद में करवाता हूँ, इसका एक कॉन्सेप्ट है उसको बाद में लेंगे अपन। ठीक है, पहले दूसरे क्वेश्चन करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि एक शहर में पुरुष और महिलाओं की संख्याओं का अनुपात कितना है, तो पाँच अनुपात छः है। ठीक है, पुरुष पाँच है तो महिलाएं छः है। अब पुरुषों की चालीस प्रतिशत संख्या जो है वो क्या है, अवयस्क है, और महिलाओं की पच्चीस प्रतिशत। तो ऑब्वियस सी बात है पुरुष साठ परसेंट वयस्क होंगे और महिलाएं पिचहत्तर परसेंट वयस्क होगी। यदि इस पूरी जनसंख्या में वयस्क पुरुष जो है उनकी संख्या कितनी है, तो तेरह हज़ार पाँच सौ है। तो बताओ कि शहर की कुल जनसंख्या क्या है। ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे, जैसा कि मैंने अभी पीछे बताया है आपको सॉल्व करने का मेथड, आप वो मेथड लगाकर करिए इसको। चालीस, पच्चीस और ये तीन पाँच चीज़ें दे रखी है, इनको यहाँ यूज करो। पाँच और छः अनुपात दे रखा है एक तो, और एक अवयस्कों के रेशियो दे रखे हैं, वयस्क की संख्या दे रखी है। करिए अब संख्या, टाइमिंग होती है स्टार्ट करो। बहुत आसान सा क्वेश्चन है और प्रैक्टिस करोगे तो ऑटोमेटिकली maths अच्छी होती जाएगी और आपको समझ में भी आएगी और आपको इंजॉय भी करवाएगी। और अगर maths सीख ली तो रीजनिंग ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगी, और मैथ और रीजनिंग समझ में आ गए तो दूसरे सब्जेक्ट भी फिर ऑटोमेटिकली माइंड के अंदर घुसना स्टार्ट हो जाते हैं। इसलिए maths तो बहुत अच्छे से करिए, प्रैक्टिस जितनी हो सके उतनी प्रैक्टिस करिए। करिए इस क्वेश्चन को जल्दी, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, और नहीं होगा तो मैं बता दूंगा, है ना, डरना नहीं है। नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक और समय समाप्त। देखिए भाई, सबसे पहले अनुपात है पाँच अनुपात छः। आपकी इच्छा करे तो इसको प्रतिशत में बदल दो, यानी इसको सौ सौ का गुणा कर दो और सिंपली कर दो, और इच्छा करे तो डायरेक्ट रेशियो यूज करो। मैं आपको कन्वर्ट कर देता हूँ। ये हो गए मेरे पाँच सौ, ये हो गए छः सौ, यानी मेल कितने हो गए पाँच सौ, फीमेल कितने हो गए छः सौ। अब इस पाँच सौ में से आपको पता है वयस्क यानी कि एडल्ट और नॉन एडल्ट, ठीक है। ऐसे ही फीमेल के अंदर भी दो केस बनेंगे, एक होगा एडल्ट और एक होगा नॉन एडल्ट। क्लियर है। एडल्ट कितने हैं तो साठ परसेंट, पचास का साठ परसेंट एडल्ट है, चालीस परसेंट नॉन एडल्ट। फीमेल के अंदर पच्चीस परसेंट, पिचहत्तर परसेंट एडल्ट है और पच्चीस परसेंट नॉन एडल्ट है। ठीक, संख्याओं में लिखें पाँच सौ का साठ परसेंट यानी साठ बटे सौ तो पाँच तो तीन सौ, तो ऑब्वियस सी बात है ये दो सौ हो जाएगा। इधर छः सौ का पिचहत्तर परसेंट यानी कि साढ़े चार सौ, तो ये डेढ़ सौ। क्लियर है। आपसे क्या पूछा है, वयस्क पुरुषों की संख्या कितनी है, तेरह हजार पाँच सौ। वयस्क पुरुष यानी तीन सौ, तीन सौ अपने अकॉर्डिंग, जबकि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितने पुरुष हैं तेरह हजार पाँच सौ, तो अपने अकॉर्डिंग एक की वैल्यू अपन निकाल लेंगे तो तीन का भाग देंगे। देखो दो जीरो से तो दो जीरो सामने से ही उड़ा दो, ये उड़ा दिए।
फिर तीन से इसको काटोगे, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, तो एक बराबर कितना आया, पैंतालीस। ठीक है, एक बराबर पैंतालीस आया और अपने पास में टोटल है कितने, पाँच सौ और छः सौ कितने हो गए, ग्यारह सौ। कितने, ग्यारह सौ, है ना। अपने अकॉर्डिंग जनसंख्या टोटल कितनी है, ग्यारह सौ, जबकि क्वेश्चन में पुरुषों की संख्या के अनुसार देखें तो पैंतालीस इंटू ग्यारह सौ हो जाएगा, तो इसका मतलब उनपचास हजार पाँच सौ जो है क्या है, कुल जनसंख्या हो जाएगी। क्या हो जाएगी, कुल जनसंख्या। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। तो पुरुष और महिलाओं का अनुपात दे रखा था पाँच अनुपात छः, जिसमें से अपन ने क्या करा, सौ से गुणा कर दिया ताकि जल्दी से अपने कैलकुलेशन ज़्यादा नहीं करनी पड़े। आप पाँच अनुपात छः को डायरेक्ट यूज करके भी कर सकते हो, जैसे मैंने पीछे बता दिया है। ठीक है, अब 500 और 600 में कन्वर्ट हो गए, फिर 500 का 60 परसेंट, चालीस परसेंट, छः सौ का पिचहत्तर परसेंट और 25 परसेंट निकाल दिया अलग अलग। और आपको पता है जब इसने बोल दिया कि वयस्क पुरुषों की संख्या 13,500 है, कितनी है, 13,500, और अपने अकॉर्डिंग वयस्क पुरुष कितने आ रहे थे, 300। तो अपने अकॉर्डिंग और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आ रहे हैं उनको इक्विवेलेंट करेंगे और अपने अकॉर्डिंग जो होता है उसमें से एक की वैल्यू निकाली जाती है। तो 300 बराबर अगर 13,500 है तो एक बराबर 45, इसका मतलब टोटल अपने अकॉर्डिंग जो 1100 लोग हैं उनका एक का मल्टीप्लाई होगा 45 से, तो 1100 का मल्टीप्लाई हो जाएगा 45 से, तो कितना बनेगा, उनपचास हज़ार पाँच सौ। यानी जो अपन ने संकेत में बोला था कि 1100 लोग होंगे, जबकि उस शहर में कुल जनसंख्या कितनी हो गई, उनपचास हज़ार पाँच सौ। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है, ये मेरा खुद का क्वेश्चन है, मतलब मेरे नाम पे बनाया है। देखो भाई, प्रवीण सर अपने पढ़ा रहे हैं ना, उन्हीं की बात की जा रही है कि यदि प्रवीण अपनी आय का 30% खर्च करता है, यानी मैं जो भी अपनी आय है उसका 30% खर्च करता हूँ, ठीक है, और यदि मैं अपनी आय जो है 20% बढ़ जाए तो फिर मैं खर्च कितना करूँगा, 40% बढ़ा दूंगा अपने खर्च को। तो बताना है कि जो बचत होगी, पहले कितनी हो रही थी बचत, 70%, अब अपनी बचत जो है वो कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी या कमी हो जाएगी, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जल्दी से इस क्वेश्चन को करेंगे। इस टाइप का क्वेश्चन मैंने अभी जस्ट आगे भी बताया है, ठीक है। बहुत ही यूनिक यूनिक टाइप के क्वेश्चंस उठाकर लेके आऊँगा, जैसे आपने देखे हैं, जैसे आपके एग्जाम में आए हुए हैं, और जिसके अंदर थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी पड़ती है, वो सभी क्वेश्चंस आपके सामने मतलब ट्रिक के माध्यम से, क्वेश्चंस के माध्यम से, जैसे तैसे करके मैं जितने भी मैंने बोला है आपको कि 45 से 50 अलग अलग टाइप के मैं क्वेश्चंस आपको बताने वाला हूँ, तो वो सब करवाऊंगा। और आपकी प्रैक्टिस के लिए हो सकता है एक एक दो दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा डाल दूँ जो पहले करवाए हुए हो उसी टाइप के। जैसे इस टाइप का क्वेश्चन करवा रखा है अपन ने, वापस करिए तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी थोड़ी सी। करिए इसको, अब तो आपके समझ में आ ही गया होगा भाई क्या करना है। करो तो फिर करो करो करो। उल्टी गिनती चालू हो गई है। पाँच, चार, तीन, दो, एक, और ये समय समाप्त। देखिए क्या करेंगे। पहला केस मैंने बताया है ना, मान लो कितनी सैलरी थी मेरी, सौ रुपये मान लो, सीधी सी बात है। उसमें से आप क्या कर रहे थे, खर्च कितना कर रहे थे और बचत कितनी हो रही थी, ठीक है। खर्च और बचत, खर्च कितने कर रहा था मैं, तीस रुपये, और बचत कितनी कर रहा था, सौ रुपये। कंप्लीट। अब दूसरा केस, दूसरे केस में क्या हुआ, आय बढ़ गई है, कितनी आय हो गई अब, एक सौ बीस रुपये हो गई मेरी आय। तो अब मैं खर्च जो है वो क्या करना है मुझे, खर्च को मुझे चालीस परसेंट बढ़ाना है, ठीक है, और फिर बचत कितनी होगी वो बताना है। तो देखो भाई, पहले इसको एक सेकेंड, बचत देखो, खर्च पहले कितना हो रहा था, तीस परसेंट, यानी अब चालीस परसेंट बढ़ाना है, यानी तीस का एक सौ चालीस परसेंट अपन निकालेंगे, क्योंकि आप तीस का चालीस परसेंट निकालोगे फिर वापस तीस में जोड़ोगे, उससे बढ़िया है डायरेक्ट ही एक सौ चालीस परसेंट निकाल लो, तो आपके डायरेक्ट जो है चालीस परसेंट बढ़कर ही आपको पता चल जाएगा। अब इधर काटा चाटी करेंगे, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चौदह तिया बयालीस। पहले तीस रुपये खर्च हो रहे थे, अब बयालीस रुपये खर्च होंगे, तो बचत कितनी होगी, ऑब्वियस सी बात है अठहत्तर रुपये, है ना। तो पहले बचत कितनी हो रही थी, सत्तर रुपये, अब कितनी हो रही है, अठहत्तर रुपये। कितनी, अठहत्तर रुपये। बताओ परिवर्तन कितना आया, तो आठ रुपये एक्स्ट्रा बचत हो रही है। या आठ रुपये एक्स्ट्रा है किसके ऊपर, तो ये भाई आप किसके रेस्पेक्ट में कह रहे हो कि आठ रुपये ज़्यादा है, सत्तर के रेस्पेक्ट में अस्सी आठ रुपये ज़्यादा है। किसके रेस्पेक्ट में, सेवेंटी के रेस्पेक्ट में। तो अपन क्या करेंगे, आठ बटे सत्तर गुणा सौ, क्योंकि ये जो आठ बड़े हैं या आठ किसके ऊपर बड़े हैं, अल्टीमेटली तो अपने सत्तर रुपये थे, उससे ही बढ़ कर के अठहत्तर हुए हैं, इसलिए नीचे मैंने सत्तर लिखा है, ठीक है ना। उसमें कंफ्यूज मत होना कि नीचे कौन आया, क्यों आया, अठहत्तर क्यों नहीं आया, क्योंकि बोला है कि प्रतिशत वृद्धि हुई है तो कितने, किस पर वृद्धि किस पे हुई है, भाई ऑब्वियसली बात है, पहले जो थी उसमें आठ बड़े हैं तो पहले वाले के रेस्पेक्ट में तो पता चलेगा। ये जीरो से जीरो कितना बन गया, ये ये बन गया एट्टी अपॉन में सेवन, डिवाइड कर दो, सात एकम सात, फिर कितना बचेगा एक जीरो, तो सात एकम सात, फिर कितना बचेगा तीन, तो तीन बटे सात प्रतिशत। और सत्तर से हुए हैं अठहत्तर, यानी ऑब्वियस सी बात है वृद्धि हुई है। क्या हुई है? वृद्धि हुई है। तो ऑप्शन नंबर बी अपना एकदम सही आंसर हो जाएगा। किसी भी प्रकार का कहीं पर भी मुझे नहीं लग रहा कि आपको कोई डाउट रहा होगा। और अगर आप लोगों को दोस्तों मज़ा आ रहा है, सीखने को कुछ नया मिल रहा है, तो आप जो है इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। अगर आपके दिमाग में आ रहा है सर इतना टाइम हम एग्जाम में लगाएंगे क्या, भाई एग्जाम में इतना टाइम नहीं लगता है। जब आप सीखे हुए होते हो, जब आपने प्रैक्टिस कर रखी होती है बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस की, तो आपके ये क्वेश्चंस एक एक सेकेंड, दो दो मिनट, एक एक मिनट में सॉल्व होना स्टार्ट हो जाते हैं। क्योंकि ये ट्री बनाना तो बहुत आसान काम है, जल्दी जल्दी बनते हैं ये तो, है ना। तो इतने बड़े बड़े क्वेश्चन इतने शॉर्ट वे में आपके समझ में आ रहे हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे अपन एक अगले वीडियो के अंदर और भी कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ में, एक नई ऊर्जा के साथ में। जय हिंद, जय भारत। और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना है।